Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha के जाने के बाद tunisha की मां को लगा एक और बड़ा झटका। मुंबई से आ रही है इस वक्त की एक और बड़ी अपडेट। क्या है ये पूरी खबर, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप ना भूलें। वेल दोस्तों, मुंबई में लगातार tunisha sharma के केस को लेकर मीडिया यहाँ से वहाँ भाग रहा है, हर एक मूवमेंट को कैप्चर किया जा रहा है। tunisha sharma की मॉम उसका इकलौता सहारा और उसकी पूरी दुनिया थी। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि tunisha काफ़ी ज़्यादा यंग थी जब उनके पिता इस दुनिया से चले गए थे। तो वहीं कुछ समय पहले उन्होंने अपने एक बहुत ही करीबी कज़न सिस्टर और अपनी दादी को भी खो दिया था, जिसके बाद से ही tunisha sharma लगातार एंग्जाइटी और डिप्रेशन में रहने लगी थी। tunisha sharma की पूरी दुनिया सिर्फ और सिर्फ उनकी माँ थी। उनकी लाइफ में उनका अपना, उनकी माँ के अलावा कोई नहीं था। tunisha sharma ने अक्सर इस बात का खुलासा अपने कई सारे इंटरव्यूज़ में किया कि वो सेट्स पर नहीं जाना चाहती थी। कई बार ऐसा होता था कि वो बेमन से शूटिंग करती थी, लेकिन ज़बरदस्ती उन्हें शूट्स पर पहुंचना ही पड़ता था और उन्हें लगातार हंसना भी पड़ता था और यही सब उनके ऊपर बोझ बनता जा रहा था। दोस्तों, tunisha sharma की मां को एक और बड़ा झटका लगा है। tunisha की मां की तबीयत ख़राब है। tunisha की मां की तबीयत पहले से ही ख़राब थी जब उनकी बेटी जिंदा थी, तब से उनकी तबीयत सुधार नहीं आया था और वो काफ़ी ज़्यादा अपने हेल्थ इश्यूज से गुजर रही थी। लेकिन जब बेटी के जाने की खबर लगी तो tunisha की मां की तबीयत हद से ज़्यादा ख़राब हो गई। tunisha की मां को मुंबई में जब उनकी बॉडी को लास्ट राइट्स के लिए एक हॉस्पिटल में ले जाया जा रहा था, तब उनकी कुछ तस्वीरों को कैप्चर किया गया, जिसमें साफ तौर से नज़र आया कि बहुत सारे लोग tunisha की मां को संभालते हुए नज़र आ रहे हैं और tunisha की मां अपना होश खो चुकी है। tunisha की मां कॉन्शियस नहीं है और वो स्टेबल नहीं है इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए। जिस तरह से tunisha का पूरा का पूरा समय, पूरी की पूरी दुनिया उनकी माँ थी, तो वहीं tunisha की माँ के लिए भी उनका सब कुछ उनकी इकलौती बेटी थी। tunisha की ना तो कोई बहन है, ना तो कोई भाई, ना पिता, यानी कि tunisha की माँ भी इस वक्त दुनिया में अकेली है और अपनी बेटी के जाने का दुख वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही। आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट्स में अपने व्यूज़ आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।